Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि एक मूंग के दाने से आप अपनी मनोकामना को कैसे पूरा कर सकते हैं। तो पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने बताया कि हमारी कोई भी मनोकामना है जो पूरी नहीं हो रही है तो केवल एक मूंग के दाने का उपाय करिए और भोले बाबा आपकी मनोकामना शीघ्र पूरी करेंगे। और ऐसा कहते हैं वो तो कि दो तीन घंटे में हमारी मनोकामना पूरी हो जाती है। तो इस वीडियो में आपको यही बताऊँगी कि वो कैसा उपाय है जो आपको कर, करना है और उससे आपकी मनोकामना बहुत जल्द पूरी होगी। तो मेरे वीडियो का एंड तक जरूर देखना और ऐसी ही जानकारी के लिए मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें ताकि आपको जानकारी मिलती रहे। तो चलिए मैं बताती हूँ।
तो दोस्तों, मैं मंदिर जा रही थी और मैंने पूजा की थाली को सजा लिया। उसमें मैंने लिए शमी पत्र, लाल फूल, सफ़ेद फूल और ये हैं शमी के फूल, क्योंकि शमी की लीफ और शमी के फूल भोले बाबा को बहुत ज़्यादा प्रिय होते हैं। तो मेरे घर में पेड़ है, उस पर खिल आए थे फूल तो मैंने वो ले लिए हैं। मैंने लिया है लाल चंदन भोले बाबा के लिए और सिंदूर पार्वती मैया के लिए और जल का लोटा ले लिया है। तो दोस्तों, मैंने पूजा की थाली पूरी तरीके से सजा ली। आपके घर में जो चीज़ अवेलेबल है आप वो ले सकते हैं। और आज जो मैं आपको उपाय बताने वाली हूँ उसके लिए मैंने लिया है एक मूंग का दाना। मूंग का दाना आपको साबुत लेना है, टूटा फूटा नहीं होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, चलते हैं मंदिर। और मेरे घर से मंदिर थोड़ा सा दूर है गाँव में, तो वो जो आप देख रहे हैं वो मंदिर है। और आपको कोशिश करनी है कि जो बेलपत्र का पेड़ है, जो हम उपाय करेंगे आज मनोकामना पूर्ति के लिए, तो आपके मंदिर के आसपास हो तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। ये जो बेल का पेड़ है मेरे मंदिर के पास में ही है, तो मैं इसी पे आज पूजा करूँगी बेलपत्र के पेड़ पर, क्योंकि बेल की पत्ती भी भोले बाबा को चढ़ाई जाती है, उनको बहुत प्रिय है बेलपत्र। तो बेल का पेड़ हमारे लिए बहुत ही महत्व रखता है। आपको इस तरीके से बैठ जाना है बेलपत्र के पेड़ के नीचे, उनको प्रणाम करना है, भोले बाबा को याद करना है। और वहाँ पर जो भी पत्थर कंकड़ आपको पड़ा हुआ मिले बेलपत्र के पास, उसी को शिवलिंग मानकर ये जो मूंग का दाना है वो बेलपत्र को अर्पित कर देना है, बेलपत्र के पेड़ को अर्पित कर देना है। अपनी मनोकामना बोलकर जो भी आपकी मनोकामना है, बाधा आ रही है, पूर्ति नहीं हो रही मनोकामना की, तो वो आपको बोल देना है कि सारी बाधाएँ दूर करो, मेरी मनोकामना शीघ्र से शीघ्र पूर करो, पूरी करो। इस तरीके से आपको प्रणाम करना है। पूरा जल आपको अर्पित नहीं करना है, जो जल का लोटा आप लेकर के आए उसमें से थोड़ा ही जल आपको अर्पित करना है और वापस वो लोटा अपनी थाली में रख देना है। और जो भोले बाबा का मंदिर है, अब हमें वहाँ जाना है। और देखिए फ्रेंड्स, ये भोले बाबा मंदिर में पहुँच गई हूँ और जो बचा हुआ जल है वो हमें भोले बाबा को अर्पित करना है। उससे पहले अगर आप मंदिर जा जाते हैं तो वहाँ पर जो भी पहले से फूल वगैरह हों वो आप हटा दें, थोड़ी सफाई करें। उसके बाद मैंने जो बचा हुआ जल था वो मैंने भोले बाबा को समर्पित किया। इस तरीके से जो उन पर नाग देवता विराजमान होते हैं उन पर भी हमें जल अर्पित करना चाहिए और नंदी भगवान को अर्पित किया। और जो मैंने लाल चंदन था उससे भोले बाबा का त्रिपुंड बनाया। आप सफ़ेद चंदन भी यूज कर सकते हैं, मैंने लाल चंदन यूज किया है। रोली या सिंदूर भोले बाबा को नहीं लगाया जाता है। और शिवलिंग पर ओम बनाने का बहुत ही ज़्यादा महत्व है। आप जब भी जल अर्पित करें, उनको चंदन अर्पित करें तो ओम ज़रूर बनाएं। नाग देवता को भी मैंने चंदन का तिलक लगाया है और जो नंदी भगवान होते हैं उनको भी तिलक लगाया है। इस तरीके से मैंने पूजा की। और फिर जो सिंदूर है वो मैंने गौरी मैया, पार्वती मैया को अर्पित किया, उनको सिंदूर का मैंने टीका लगाया है।
तो इस तरीके से मैंने पूजा की और अपनी मनोकामना भी आपको बोलते रहना। जो बेलपत्र थी उस पर मैंने लाल चंदन से तीनों पत्तियों पर बिंदी लगा, लगाई है और इसको इस तरीके से आपको भोले बाबा को समर्पित समर्पित करना है कि डंडी आपकी तरफ रहे और लीफ भोले बाबा की तरफ रहे। ये मैंने शमी के फूल थे, भोले बाबा को अर्पित करती हैं, दोनों बहुत प्रिय हैं उनको। और शमी की लीफ भी मैंने, पत्ती भी भोले बाबा को समर्पित की है। जब भी आप भोले बाबा को पुष्प, समी पत्र या कुछ भी अर्पित करें। और एक बात और दोस्तों, जो सफ़ेद फूल होते हैं वो भोले बाबा को बहुत पसंद है, तो आप कोशिश करें सफ़ेद फूल ही भोले बाबा को चढ़ाएं। और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते रहें, जो भी भोले बाबा को चीज़ अर्पित करें। आते टाइम मैंने जलधारी से जल ले लिया था, आपको भी लेना है। और घर के दरवाजे पर, मेन गेट के दरवाजे पर दोनों तरफ गिराकर और पूरे घर में इसका छिड़काव करना है। तो दोस्तों ये उपाय आप ज़रूर करें, इससे आपकी मनोकामना बहुत जल्द भोले बाबा पूरी करेंगे। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें।